राधे कृष्णा दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। तो दोस्तों, मैं आप लोग के साथ कुछ ऐसे kitchentipts शेयर करने वाली हूँ, जिस टिप्स का उपयोग करने पर आप किचन के हर मुश्किल काम को आसानी से कर सकते हैं। टिप्स नंबर वन, केला को उबालते समय पानी में चुटकी भर नमक और हल्दी डाल देने पर केला काला नहीं पड़ता है, तो ये अच्छा टिप्स है। टिप्स नंबर टू, बेसन का लड्डू बनाने के लिए बेसन को धीमी आंच पर भूनें, जिससे कि बेसन का लड्डू अच्छे से बने। टिप्स नंबर थ्री, समोसा बनाने के लिए मैदा में थोड़ा सा चावल का आटा मिलाकर गूंथ लेने से समोसा क्रिस्पी और टेस्टी बनता है। टिप्स नंबर फोर, चावलों को स्वादिष्ट और खुशबूदार बनाने के लिए उसमें थोड़ा सा दालचीनी का एक टुकड़ा या फिर दालचीनी पाउडर डाल सकते हैं। टिप्स नंबर फाइव, रायता को टेस्टी बनाने के लिए उसमें कसूरी मेथी को क्रश करके आप डाल सकते हैं। तो अब देख लेते हैं टिप्स नंबर सिक्स, लहसुन को अधिक दिनों तक सुरक्षित रखना है तो लहसुन की कलियों को छील ले और उसे साफ किया हुआ डब्बे में रखकर फ्रिज में रख सकते हैं। तो अब देख लेते हैं टिप्स नंबर सेवन, दही वाले आलू या फिर दही वाले अरबी बनाएं तो उसमें नमक अंत में ही डालें जब ग्रेवी पककर गाढ़ी हो जाए, क्योंकि पहले नमक डाल देने पर दही फट जाती है और फिर ऐसे में सब्जी का टेस्ट ख़राब हो जाता है। दही वाले आलू या फिर दही वाले अरबी खाने में अच्छा नहीं लगता है। टिप्स नंबर एट, सूखी सब्ज़ी खाने में अच्छा लगता है और ऐसे में सूखी सब्ज़ी का टेस्ट बढ़ाने के लिए उसमें दरदरा पीसा हुआ मूंगफली पाउडर आप मिला सकते हैं। टिप्स नंबर नाइन, यदि दही खट्टी हो जाती है तो ऐसे में गुनगुने दूध में आधा चम्मच चीनी डालकर दही जमाएं, इससे दही जल्दी खट्टी नहीं होगी। टिप्स नंबर टेन, जब आपको राजमा, छोले या दाल मखनी बनानी हो तो ऐसे में पहले आप उसे आठ से दस घंटे के लिए भिगोकर रख दें।
इसे बनाने में आसानी होगी और समय भी कम लगेगा। टिप्स नंबर एलेवन, हरे मटर को उबालते समय उसमें थोड़ा सा नमक डाल दे। इससे हरे मटर का हरा रंग बना रहता है। टिप्स नंबर ट्वेल्व, अदरक को साफ करके फ्रिज में रख दे। इससे अदरक जल्दी खराब नहीं होता है, स्टोर रहता है। टिप्स नंबर थर्टीन, स्नैक्स बनाने के लिए गर्म तेल में चुटकी भर नमक डाल देने से स्नैक्स ज़्यादा तेल नहीं सोखता है। टिप्स नंबर फोर्टीन, रोटी को अधिक समय तक मुलायम बनाए रखने के लिए और फुली फुली रोटी बनाने के लिए गुनगुने पानी से आटा को अच्छे से गूँथ ले। टिप्स नंबर फिफ्टीन, नमक पारे बनाने के लिए मैदा की जगह गेहूं के आटे का उपयोग कर सकते हैं। इससे नमक पारे का टेस्ट एक जैसा ही लगेगा। टिप्स नंबर सिक्सटीन, ब्रेड खराब हो रहा है तो ऐसे में ब्रेड को मिक्सी जार में पीस ले और एयर टाइट डब्बे में भरकर फ्रीज में रख दे। इसे फिर आप कटलेट बनाने के लिए इसका उपयोग कर सकते हैं। टिप्स नंबर सेवनटीन, सत्तू का पराठा बनाएं तो नींबू के रस की जगह आम के अचार के मसाले का उपयोग कर सकते हैं। इसे सत्तू पराठा बहुत ही टेस्टी बनता है। टिप्स नंबर एटीन, सब्जी को काटते समय उसे मीडियम साइज में काटें। इसे सब्जी को पकने में आपको कम समय लगता है। तो दोस्तों, यह सारी kitchentipts का उपयोग करने पर आपका मुश्किल काम भी आसानी से हो जाएगा। यह छोटी-छोटी टिप्स आपके खाने का स्वाद बढ़ा देगा, आपके काम करने का तरीका बेहतर हो जाएगा, आप एक स्मार्ट हाउसवाइफ बन सकती हैं। टिप्स अच्छी लगी है तो लाइक और कमेंट ज़रूर करिएगा। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और नोटिफिकेशन बेल को दबाकर ऑल पर क्लिक कर लीजिएगा, जिससे आपको सभी वीडियो समय पर मिलती रहेगी। Thank you. जय माता दी दोस्तों।